नमस्कार, परसनाब दी वीक में इस हपते पेश है एक ऐसे व्यक्तित के कहानी जो अपनी कृतियों में भरता है सोने से रंग, जी हाँ सोने से रंग उसकी कृतियों में रंग नहीं बलकि सोना चांदी और मड़ी पथथर से जो रंग बनता है वो भरी जाती है और इनसे जो कीमत होती है जो पेंटिंग बनती है उसी कीमत करोड़ों में होती है उत्तर प्रदेश पिधान सभा की दीरगा में सूबे के कई पूर बुखमंत्रियों के आकर्शक और जीवन पोर्ट्रेट लगे हैं इनका सुनहरा रंग चित्त को आकर्शित करता है इन्हें निहारने पर एसा लगता है मानो यह अभी बोल पड़ेंगे सिल्प और पेंटिंग की ये नायाब पच्चिकारी की है मतुरा के चित्रकार कृष्न कनहाई ने ये अपनी कलाकृतियों की पेंटिंग रंगों से नहीं बलकि सुद्ध सोने और चादी से करते हैं कृष्न कनहाई या थार्तवादी श्रमकालीन और राधाकृंड की धीम की पेंटिंग बनाने में माहिर है देश विदेश में सोहरत बटोर चुके कनहाई को 2004 में उनकी अनोठी कलाके लिए पदमिस्री सम्मान भी मिल चुका है अपने परिवार की परंपरा को आगे बढ़ा रहे कनहाई की सुद्ध सोने से बनी पेंटिंग की कीमत करोणों में होती है कृष्ण कनहाई का जन 21 अगस्त 1961 को मतुरा के दिंदावन में हुआ था लेकिन कृष्ण कनहाई ने 15 साल की उम्र में ही एक चित्रकार के रूप में अपने कैरियर यात्रा सुरू कर दी अपने नाम को चरितार्थ करते हुए कृष्ण कनहाई ने अब तक राधा कृष्ण और उनके किस्सों को अपना विसाय बनाकर हज्जारों चित्रों को जीवन्द किया है लोकिन जो चीज उनकी कला को वास्तों में अदूती बनाती है वो है चित्रों में सुद्ध सोने और विभीन कीम्ती रतनों का उपयोग वै कहते हैं सुद्ध सोने का पैंटिंग में उपयोग तो बहुत समय से पहले होता रहा है लेकिन उत्तर भारत में इस तरह की कला हाल के दिनों में बिलुप्त हो गई थी जिसे ये जीवित करने का प्रयास कर रहे हैं पेंटिंग को सुन्दर और रचनात्मक बनाने के लिए ही है पेंटिंग के इस रूप को उनर जीवित करने में जुटे हैं कनाई सुद्ध सोना खरीते हैं फिर इससे बने रंग को वो अपने चित्रों में उप्योग करते हैं। सोने के रंग से बनी उनकी तमाम पेंटिंग्स कई बड़ी हस्तियों ने खरीदी हैं। सोने का रंग पेंटिंग को जीवन्त कर देता है। कनाई ने कई हस्तियों के भी चित्र बनाए है तिरुपति बाला जी और वगवान कृष्ण पेंटिंग उनकी सबसे महगी पेंटिंग में से एक है इन्हें रगने के लिए लगवग 500 ग्राम सोने का उपयोग किया गया है इसे पूरा करने में लगवग 6 महीने का वक्त लग जया इस तरह की पेंटिंग कम स में ये कला अपने पिता पदमस्री चित्रकार कनाई से सीखी अब बिंदाबन में कनाई और वर्क्स की परंपरा को ये आगे बढ़ा रहे हैं भारस सरकार ने उन्हें 2004 में पदमस्री पुरसकार से सम्मानित किया था इसके अलावां 2019 में राष्टी कालिदास एवार्ड और 40 प्रदान मंत्री अटल विहारी बाजपेई के लाइफ साइज प्रोट्रेट को भी इन्होंने ही तयार किया था इनके पिता भी मशुहूर कलाकार रहे हैं इनके पिता का नाम कनहाई था और उन्होंने बहुत से मस्मूहूर पेंटिंग्स बनाई उन्होंने ही पेंटिंग्स में सोने का पाउडर, सोने की पत्मिया और मड़ पत्थरों के उपियोग की प्रथा की शुरुवात की थे 1934 में मत्रा के ब्रिंदाबन में जन्मे कनहाई शुरुवाती दिनों में प्रिसिद्ध फिल्म निर्माता गुरुदत के लिए एक कला निर्देशक के रूप में काम करते थे बाद में वह ब्रिंदाबन लोटाए और वहाँ पर उन्होंने अपना स्टूडियो अस्थापित किया बाद में यही स्टूडियो कनहाई आर्ट वर्ष बन गया जहां पर कनहाई के दो बेटे कृष्ण कनहाई और गोविंद कनहाई अपनी कलाकृतियों का निर्माड कर रहे हैं कनहाई को भी 2000 में भारत सरकार ने पद्मस्री अवार्ड से श्रमानित किया था 14 अगस्त 2013 को इनका निधन हो गया अब उनके दोनों बेटे उनकी परमपरा को आगे बढ़ा रहे हैं